नमस्कार, आप देख रहे हैं Special Coverage News और मैं हूं आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। उत्तर प्रदेश में आज एक बड़ी घटना हो जाती है। ये घटना राज्य की राजधानी लखनऊ में घटित होती है, जहां कोर्ट के भीतर एक अपराधी की जो सजा याफ्ता था, जिसे आजीवन कारावास की सजा मिल चुकी थी, उसे कोर्ट के अंदर गोली मारकर मार डाला गया। हत्यारे अधिवक्ता के वस्त्र पहनकर आए थे। इससे पहले इलाहाबाद में पुलिस अभिरक्षा में अतीक और अशरफ की हत्या हो जाती है। अभी इस घटना को प्रदेश के लोग भूले भी नहीं थे। जिस तरीके से उसमें भी युवाओं ने हत्या को अंजाम दिया था, इसमें भी एक हमलावर पकड़ा गया है जो वकीलों के ड्रेस में था। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया था, जो कि जौनपुर का रहने वाला है। आखिर युवा इस तरीके के घटनाओं को अंजाम देने के लिए आगे क्यों आ रहे हैं? जहां एक पुराने अपराधियों का खात्मा हो रहा है तो इन नए अपराधियों को जन्म मिल रहा है। ये एक बड़ी बात सोचने की है। ऐसे में युवाओं को इस तरफ ले जाने से रोकना होगा, वरना इसके अंजाम बड़े भयानक होंगे। हम बात करते हैं तो अब इस घटनाक्रम जो लगातार हो रहे हैं उनसे ये लग रहा है कि हम 90 के दशक की ओर जा रहे हैं, जहां पहले गैंगवार होता था और पुलिस देखती रह जाती थी। आज उसी तरीके से फिर कोर्ट में घटना को अंजाम दिया गया। इससे पहले रोहिणी के कोर्ट में भी घटना को अंजाम दिया गया था, लेकिन पुलिस की देखरेख में वो सभी आरोपी मौका वारदात पर ही मारे गए थे, क्योंकि पुलिस का काम है सुरक्षा देना। कोर्ट से ज्यादा सुरक्षित और जगह कौन सी होगी। इस घटना को लेकर लखनऊ कोर्ट के वकील आक्रोशित हो गए और वहीं धरना प्रदर्शन पर उतारू हो गए। बड़े सोचने की बात है कि आखिर इस तरीके की घटना पर प्रदेश की जनता का क्या जवाब होगा, क्या रुख होगा। हालांकि संजीव जीवा उर्फ संजीव माहेश्वरी, बीजेपी के कद्दावर नेता, पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जिन्हें अपना भाई मानती थी, उनके खिलाफ जब उनके साथ जो घटना घटी थी जून में, गेस्ट हाउस कांड जिसे दिया गया था नाम, उसके बाद ब्रह्मदत्त द्विवेदी ने उनके जीवन की रक्षा की थी और उन्हें धर्म भाई मानती थी, और उन्हीं के धर्म भाई मानने के चलते मायावती जी ने बीजेपी के साथ अपना पहला पैक्ट किया और सरकार बनाई।
उन ब्रह्मदत्त द्विवेदी की हत्या का भी जिम्मेदार संजीव जीवा था। पूर्वांचल के एक और पूर्व विधायक जिनकी हत्या हुई थी, कृष्णानंद राय, उस घटना में भी संजीव जीवा मुख्य आरोपी था। इस लिहाज से जो दो दबंग, ब्रह्मदत्त द्विवेदी भी फर्रुखाबाद के दबंग विधायकों में गिने जाते थे, उधर कृष्णानंद राय पूर्वांचल के दबंग विधायकों में गिने जाते थे, दोनों दबंग विधायकों की हत्या का आरोपी संजीव जीवा कोर्ट के अंदर मारा गया। वहीं डीजीपी ने आज आदेश किए हैं, क्योंकि प्रदेश में कार्यवाहक डीजीपी से काम चलाया जा रहा है। ऐसे में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने ट्वीट कर कहा है कि प्रदेश कार्यवाहक डीजीपी के सहारे चल रहा है। वहीं डीजीपी ने आदेश किया है कि कोर्ट में सघन तलाशी अभियान, सुरक्षा व्यवस्था बहुत चुस्त दुरुस्त की जाएगी, लेकिन फिर वही ढाक के तीन पात होंगे। कुछ दिन मेटल डिटेक्टर, गेट पर खड़े पुलिसकर्मी सघन तलाशी अभियान चलाएंगे, लेकिन घटना के कुछ दिन बाद रवैया फिर होगा। इससे पहले भी कोर्ट में हत्या की जा चुकी है। क्या इन सब पर सोचने के लिए आज प्रदेश की जनता मजबूर है? क्या इस पर सोचने के लिए कोर्ट में आए उस बच्ची का क्या दोष था जिसे गोली लगी है? वकील के वस्त्र में आकर वकीलों को बदनाम करने की यह कौन सी साजिश है? लखनऊ में पहले से वकील और पुलिस के बीच झगड़ा चल रहा था, आज इन सब पर बड़े सवाल हैं। और उत्तर प्रदेश जहां पुलिस अभिरक्षा में हत्या नंबर 1, नंबर 2 जेल के अंदर हत्या, नंबर 3 आज कोर्ट में हत्या, किस जगह बची है? मैं नहीं मानता कि अपराध को रोका जाए। अपराध पर जितनी जल्दी जल्दी लगाम लगती है उतना बेहतर होता है। अपराध रोकना प्रत्येक राज्य सरकार का मुख्य काम होता है, लेकिन अपराधी को बढ़ावा देकर अपराध न रोका जाए। इस तरीके से अपराधी नए जन्म लेंगे, एक नए अपराधी पुराने अपराधी का स्थान ग्रहण कर लेंगे। इस तरीके से सरेआम हत्या होना प्रशासन पर भी प्रश्नवाचक चिन्ह लगता है। लखनऊ में हत्या होने का मतलब, लखनऊ में कोर्ट में हत्या होने का मतलब एक बड़ा सवाल है। जवाब देना होगा, जनता जवाब मांगेगी। लेकिन अगर इसको अलग हटकर हम देखें तो एक राहत की बात यह है कि एक अपराधी का मरना, संजीव जीवा को सभी केसों में बाइज्जत बरी किया गया था, लेकिन फर्रुखाबाद कोर्ट से उसे आजीवन कारावास की सजा सुनाई जा चुकी है और उसी सजा में वो इस समय जेल में था। लखनऊ कोर्ट में आज किसी केस की पेशी के चक्कर में आया हुआ था, जहां उसकी हत्या कर दी गई। संजीव जीवा में 5 गोलियां मारी गईं और उसके बाद संजीव जीवा कोर्ट के अंदर ही ढेर हो गया। बड़ी हैरान कर देने वाली खबर थी, सबकी निगाह लगी हुई थी कि आखिर क्या होगा इस खबर का? हालांकि पुलिस प्रशासन ने इस पर एक एसआईटी टीम का गठन भी किया है। इस टीम का नेतृत्व एडीजी टेक्नीशियन मोहित अग्रवाल करेंगे और टीम में 4 वरिष्ठ अधिकारी और शामिल किए गए हैं और इसे 10 दिन के अंदर रिपोर्ट देने के लिए कहा गया है। इसी के साथ जल्द फिर हाजिर होंगे हम किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए आपसे नमस्कार लेंगे, लेकिन हमें उन सच्ची खबरों तक जानने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें, हमारा हौसला बढ़ाते रहिए, लाइक करें, शेयर करें ताकि सही जानकारी आप तक पहुंचे। आज जो जानकारियां पहुंचती हैं वो सच हैं कि नहीं, इस पर भी सवाल खड़ा हो चुका है। नमस्कार।